नमस्ते जी, कैसे हो सब? मैं सुखविंदर RAJPUT बात कर रहा हूँ RAJPUT जोन से। Greater Mohali New Sunny Enclave sector 123 में airport road में मैं आपके लिए फोर BHK VILLA'S लेकर आया हूँ। रेडी टू मूव में होने वाले हैं। मैं आपको विलास का फ्रंट एलिवेशन, अभी ग्राउंड फ्लोर पे हूँ फोर BHK विला के, सारा टू BHK फर्स्ट फ्लोर का टू BHK मोंटी का area, roof and front elevation east and west facing में अवेलेबिलिटी है। जो हमारी New Sunny Enclave की मेन एंट्रेंस है, जहाँ पे गोपाल स्वीट्स है, वी आर पंजाब मॉल है, वहाँ से तीन मिनट का व्हीकल डिस्टेंस रहेगा। बहुत अच्छी लोकेशन में बने हुए हैं। सबसे पहले मैं आपको ग्राउंड फ्लोर दिखाता हूँ। आपको जो वर्क है आपको एज इट इज़ ही मिलेगा। जो वॉल्स पे वर्क है ना, ये एज इट इज़ मिलेगा। ये हमने आ, लकड़ी का काम किया हुआ है इस पे। इस पे पीओपी सीलिंग वगैरह कुछ भी नहीं है। इस पे फिनिशिंग इसलिए इतनी अच्छी आई हुई है। सबसे पहली चीज़ मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे हमने रॉयल का एशियन पेंट दिया है जी वर्क में, ठीक है जी। उसके बाद ये हमारी मेन एंट्रेंस है। जितनी भी हमारे विंडो चुगाठे दरवाजे हैं सबके ऊपर पॉलिश वर्क है और सारे सुडान टीक के हैं। गोदरेज का फिंगरप्रिंट लॉक मिल जाएगा आपको ground floor and first floor पे। जो आपको इसमें मिलेगा नहीं वो सबसे पहली चीज़ क्लियर करने वाली है। यहाँ पे आपको कर्टन्स नहीं मिलेंगे, यहाँ पे आपको बेड सोफे वगैरह, ये फर्नीचर वगैरह ऐड नहीं है। बाकी मैं बताता जाऊँगा साथ ही साथ। ये लैंप वगैरह नहीं मिलेंगे। बाकी सीलिंग आपको सेम मिलेगी चारों बेडरूम्स में और चारों अटैच वॉशरूम में, दोनों ड्राइंग रूम्स में एंड दोनों मॉडलर किचन में आपको एज इट इज ही सीलिंग मिलेगी। अलग अलग डिज़ाइन की होगी और सीलिंग हम दे रहे हैं बीच में। आपको एज इट इज ही मिलेगी। ये profile light as it is मिल जाएगी, ये लाइटिंग एज इट इज मिल जाएगी, आपको सेम टू सेम चीज़ मिलेगी। उसके बाद आ जाते हैं स्पेशियस हमारी मॉडलर किचन जो ग्राउंड फ्लोर की है। फ्रंट का जो सरमाइका है वो सारा ग्लॉसी है, लाइटिंग वगैरह सेम है अंदर, अंदर भी सरमाइका वर्क है इसके। यहाँ पे दो बाय चार की वॉल टाइल लगी हुई है, एज इट इज़ मिल जाएगी। ग्रेनाइट सबसे मेन चीज़ है, टू कोडेड ग्रेनाइट आपको एज इट इज़ मिल जाएगा बीच में। यहाँ पे सॉफ्ट क्लोजर है, एज इट इज़ मिल जाएगा आपको। शंक आपको एज इट इज़ मिल जाएगा। अरोका की टैप्स हैं दोनों मॉडलर किचन में, और जो चार अटैच वॉशरूम है अरोका की बाथ फिटिंग रहेगी। ये स्पेशियस है, मॉडलर किचन का साइज बहुत अच्छा है, बॉक्सेस, बॉक्सेस की क्वांटिटी बहुत अच्छी है। आप फर्स्ट पे देख लो, ग्राउंड पे देख लो, बढ़िया है। यहाँ पे अच्छा, यहाँ पे जो है हमारा स्पेस हमने छोड़ी हुई है, जैसे मर्जी साइज़ का आप फ्रिज रख सकते हो। और जो सबसे मेन चीज़ है फ्लोर टाइल, फ्लोर टाइल है हमारी ढाई बाय साढ़े पाँच की, ये रहेगा। ड्राइंग रूम एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ अच्छे से। यहाँ पे फाइव सीटर सोफा है, यहाँ पे सेवन सीटर आप थ्री कोड में घुमा सकते हो, यहाँ पे सेवन सीटर आप डाइनिंग भी रख सकते हो। स्पेशियस है हमारा ये।
और सर मैम कोई भी मेरी वीडियो देख रहा है, मेरे पुराने क्लाइंट नए, किसी ने नई वीडियो देखी है, सबसे मेन चीज़ है जी, मेरी तरफ से गुड विशेज़ है, ज़्यादा से ज़्यादा सर्च करो, बेस्ट प्रॉपर्टी मिले आपको। आपने अपना लाखों रुपया, अपना लाखों रुपया अपना इन्वेस्टमेंट करना है, सारी ज़िंदगी की पूंजी लगानी है, पाँच छः चीज़ें देखो, उसमें से चूज़ करो। मैं ये नहीं बोलता हमारे पास लो, आप कहीं पे भी लोगे हमारे को उतनी ही खुशी होगी अगर हमारे साथ बात की हुई, विजिट भी की हुई आपने। और जो सबसे मेन चीज़ है, आपकी दो इन्वेस्टमेंटें हैं। सबसे मेन इन्वेस्टमेंट है, एक तो रेडी टू मूव में होना चाहिए, दूसरी इन्वेस्टमेंट है वहाँ पे फैमिलीज रहती हों, चाहे मेरे पास आ रहे हो, अपने रिलेटिव के पास, कोई बिल्डर है आपका रिलेटिव देखने जा रहे हो, कोई डीलर के पास जा रहे हो, किसी के पास भी, road to site vehicle distance, paper work, बस उसके बाद पाँच छः चीज़ें देखिए, खुद ही चूज़ कर पाओगे आप। सबसे मेन चीज़ है। अभी बेडरूम में सबसे <laughs> अभी बेडरूम में चलते हैं, पहले मैं आपको फ्रंट एलिवेशन दिखा देता हूँ। थोड़ा सा शाम का टाइम है तो अंधेरा हो जाएगा। ये हमारा स्टेयर का एरिया मैं दिखाऊंगा। पहले बेडरूम कवर करने हैं, ग्राउंड के दो वॉशरूम कवर करने हैं। यहाँ पे ये जो एरिया है कार पार्किंग के लिए स्पेशियस है। सबसे मेन चीज़ है फ्रंट एलिवेशन। ये हमारा वेस्ट फेसिंग है, west and east and west facing है। जैसे मैंने आपको बताया था east and west facing availability मिलेगी। रेडी टू मूव में है। ये हमारी थ्री गेटेड टाउनशिप है। गेट नंबर एक पे विलाज हैं, टू पे फ्लैट्स हैं, थ्री पे भी फ्लैट्स हैं। एट्टी टू फ्लैट्स हमने बेच दिए हैं। यहाँ पे भी अवेलेबिलिटी तीन चार की रह गई है। ईस्ट एंड वेस्ट फेसिंग में अवेलेबिलिटी रहेगी। इन आउट इसी गेट से होगा। यहाँ से हम लेफ्ट कर लेंगे तो सीधा पहुँच पहुँच जाएंगे airport road पे। ये फ्रंट एलिवेशन आप देख ही रहे हो, आपके सामने है। इसमें मैं प्रॉपर फिर भी दिखा आपको बता देता हूँ। चार बेडरूम है, चार अटैच वॉशरूम है, टू ड्राइंग रूम प्रॉपर है, टू मॉडलर किचन है, टॉप फ्लोर पे मोंटी है, उसे आप स्टोरेज कर सकते हो। लास्ट में एल शेप में पार्क बना हुआ है लास्ट में। और ये ट्वेंटी सिक्स विलाज हैं total and ready to move में है। अगर आपने ईस्ट फेसिंग लेना तो टू मंथ पोजेशन है, वेस्ट फेसिंग लेना तो वन मंथ पोजेशन मिल जाएगी। ये रोड वगैरह सारा क्लियर है, अभी दोबारा से बनेगा एक बार। यहाँ पे आप प्लांट्स लगा सकते हो, व्हीकल खड़े कर सकते हो दो तीन के करीब। सबसे मेन चीज़ है, अभी वीडियो के लास्ट तक जाना आपने। ये है बेडरूम हमारा, स्पेशियस, बहुत स्पेशियस है, बहुत ज़्यादा स्पेशियस है।
बेडरूम में मिलेगा बहुत कुछ, अभी मैं बताऊंगा आपको। जो सबसे मेन चीज़ आ जाती है ये वॉल पे वर्क, ये हम ग्रूव वाली टीक प्लाई है, इसके ऊपर हम डिको करके दे रहे हैं क्रीमी। यहाँ पे मोल्डिंग लगाई हुई है, एलसीडी पैनल्स हैं, ड्रेसिंग बना हुआ है, एज एट इजी देंगे आपको, ठीक है जी। उसके बाद जो सबसे स्क्रीन पे जब बेडरूम में मैंने एंटर किया तो ये चीज़ थी, बेड की बैक पैनलिंग तक भी देंगे हम, वो सब कुछ बीच में दे रहे हैं, मोल्डिंग दे रहे हैं बीच में। यहाँ पे ग्रे डिको करके ग्रूव वाली टीक प्लाई के ऊपर यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये इसको बोलते हैं प्रोफाइल लाइट, इसमें भी दे रहे हैं, सीलिंग में भी दे रहे हैं, एज एट इजी आपको मिल जाएगी लाइट्स की क्वांटिटी वगैरह, profile light same to same. बस ये बेड ही नहीं है, यहाँ से लेके यहाँ तक बैक पैनलिंग सारी है, वॉल पे वर्क है, इधर वॉल पे वर्क है सारा। बेडरूम के साथ अटैच वॉशरूम है, स्पेशियस बहुत जगह है, बहुत स्पेशियस है यहाँ पे। अटैच वॉशरूम है, दो बाय चार की वॉल टाइल है, अरोका की बाथ फिटिंग है, वॉल हैंगिंग सीटें हैं, वॉल हैंगिंग शंक है। ये हमारी जो आप देख रहे हो ये वॉल हैंगिंग सीट है, एज इट इज ही आपको मिल जाएगी। यहाँ पे वॉल हैंगिंग शंक है, आपको एज इट इज ही मिल जाएगा। यहाँ पे टैप्स हैं, सारी मॉलर है। यहाँ पे वेंटिलेशन के लिए ये दी हुई है विंडो हमने। दो बाय चार की वॉल टाइल को काट के लगाया हुआ है हमने, कॉम्बिनेशन दिया हुआ है डार्क एंड वाइट का। ये वाइट है, ये थोड़ा सा ग्रे में ग्रे में आ जाती है। कजारिया की वॉल टाइल है। सीलिंग का वर्क हमने वॉशरूम तक दे रखा है जी। अरोका की टैप्स है सब, अरोका की बाथ फिटिंग है, स्पेशियस बहुत है वॉशरूम। सामने आ जाते हैं कबर्ड्स, चारों बेडरूम में सेम कबर्ड्स मिल जाएंगे। या आपको एज इट इज़ वर्क मिल जाएगा वॉल पे जैसा देखे हो, dressing as it is ready करके, LCD panel as it is. ये हमने रेडीमेड नहीं लगाए हुए, जैसे सनमाइका लगा के ठोक के बना नहीं देते, ये हमने टीक प्लाई के ऊपर डिको करके, क्योंकि टीक प्लाई के ऊपर ही जो ये फिनिशिंग है वो अच्छी आती है। जो नॉर्मल प्लाई होती है उसके ऊपर डिको की फिनिशिंग आती नहीं है। यहाँ पे हम पॉलिश कर सकते थे, वो सस्ती पड़नी थी, पर हमने यहाँ पे डिको करके वॉल्स पे भी डिको करके एज इट इज़ ही वर्क मिलेगा आपको सीलिंग सूलिंग का, जैसे मैंने बता रहा था बीच में प्रोफाइल लाइट वगैरह। अब चलते हैं सेकंड बेडरूम में। अटैच वॉशरूम है, दो बाय चार की वॉल टाइल रहेगी, अरोका की बाथ फिटिंग रहेगी, बस कलर कॉम्बिनेशन चेंज है अंदर। सबसे पहले बेडरूम दिखाता हूँ। बेडरूम आपको एज इट इज़ मिल जाएगा, स्पेशियस है, सीलिंग आपको एज इट इज़ मिल जाएगी। दो बाय चार की वॉल टाइल है अंदर, अरोका की बाथ फिटिंग रहेगी। जो सबसे मेन चीज़ है ये ये है हमारी चुगाठें जो सुडान टीक की बनी हुई हैं, सबके ऊपर पॉलिश वर्क है। दो बाय चार की वॉल टाइल है, बाथ फिटिंग है रोका की, वॉल हैंगिंग सीटें है, वॉल हैंगिंग शंक है, एज इट इज़ ही आपको मिल जाएगा।
कबर्ड्स एज इट इज़ मिल जाएंगे आपको। चारों बेडरूम्स में सेम डिज़ाइन के कबर्ड्स हैं। यहाँ पे इस पे क्रीमी सनमाइका मैट में, उधर ग्रे सनमाइका मैट में है। फर्स्ट फ्लोर पे भी इसमें क्रीमी रहेगा, उधर ग्रे रहेगा, अंदर भी सनमाइका वर्क है। एलसीडी पैनल चारों बेडरूम्स में अलग अलग डिज़ाइन के मिल जाएंगे आपको। यहाँ पे जैसा देख रहे हो आप पॉलिश के साथ, डिक्को के साथ। यहाँ पे बैक पैनलिंग जैसे मैंने बताई है आपको एज इट इज़ मिल जाएगी। इसके बीच में आपको सनमाइका वर्क मिलेगा, पेंट वर्क कहीं पे भी नहीं है। यहाँ पे आपको वॉशिंग एरिया स्पेशियस है, बेडरूम एंड वॉशरूम की वेंटिलेशन है एज इट इज़ मिल जाएंगी आपको। स्पेशियस वॉशिंग एरिया अच्छा स्पेशियस है पीछे। फर्स्ट फ्लोर पे भी एज इट इज़ ही है, इतना ही एरिया है, सेम टू सेम, कोई कटौती नहीं है। अब चलते हैं फर्स्ट फ्लोर की स्टेयर, फर्स्ट फ्लोर का टू बी एच के सेट देखने। जैसे मैंने आपको बताया, इस विला में आपको चार बेडरूम, चार attach washroom, two drawing room, two modular kitchen आपको एज इट इज़ ही मिल जाएगा, same to same. Top floor पे मोंटिया स्टोरेज कर सकते हो, टॉप फ्लोर पे आप थर्ड मंजिल बना भी सकते हो। साइज़ देखो आप, ये मॉडुलर किचन की विंडो है, स्पेशियस साइज़ है। ये चीज़ें इसलिए पॉसिबल हो जाती हैं, जितनी विंडो चुगाठे दरवाजे हैं सबके ऊपर हमने डोर बीम दे रखे हैं। एक विला में बारह कॉलम है, एक बाई नौ के। ये हमारा स्टेयर का एरिया स्पेशियस। फर्स्ट फ्लोर का two B H K drawing room है, चार बाई चार की फ्लोर टाइल है, नीचे ढाई बाई साढ़े पाँच की है। एज इट इज़ ही मिलेगा आपको फर्स्ट फ्लोर जैसा ग्राउंड फ्लोर है, मॉडुलर किचन है, बेडरूम है, अटैच वॉशरूम है। जैसे मैंने बताया था एलसीडी पैनल अलग अलग डिज़ाइन के हैं। वॉशरूम की टाइल्स वगैरह बाथ फिटिंग तो एज इट इज़ ही रहेगी। ये हमारा थर्ड बेडरूम है एंड थर्ड वॉशरूम है। जो सबसे मेन चीज़ है स्प्लिट एसी की प्रोविजन है, चारों बेडरूम्स में, दोनों ड्राइंग रूम्स में मिल जाएंगी आपको एज इट इज़ ही। अंदर भी सनमाइका वर्क है इसके। ये पैनल आपको ग्राउंड फ्लोर पे भी मिल जाएगा, ठीक है जी। जैसे मैंने बताया था यहाँ पे आप देखो जी, जो सबसे मेन चीज़ है इस कोठी में ना, जैसे ये फिनिशिंग है जो सबसे मेन है है ना? जैसे पैसे ले रहे हैं, वैसी चीज़ भी बना के दे रहा है बिल्डर। इसमें आपको एक चीज़ आपने देखी होगी, जितने भी ये आ, हमने बनाया हुआ कबर्ड्स वगैरह, किसी में पेंट है ही नहीं अंदर की तरफ़, सारा सनमाइका अंदर बाहर। और जो ये विंडो चौखट्टे दरवाजों की बात करता रहता हूँ मैं वीडियोस में, इसमें हमारा पॉलिश वर्क है, हमने पेंट वर्क किया ही नहीं हुआ, जो सबसे मेन चीज़ है, इसी चीज़ों से फिनिशिंग आती है। ये हमारा फोर्थ बेडरूम है, अटैच वॉशरूम के साथ। फोर बी एच के की रिक्वायरमेंट हर बंदे को रहती है, चाहे बंदा थ्री ले भी ले, बाद में उसको फोर एक दिन लेना करना ही पड़ता है, क्योंकि घर पे फ़ंक्शन वगैरह हो, रिलेटिव वगैरह आ जाएँ, सबसे मेन है फैमिली बड़ी हो जाती है, थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट की दिक्कत आ जाती है। जो ये थ्री बी एच के विलाज होते हैं, हो तो चलो जी, होते तो छोटी फैमिलीज़ के लिए बड़े बढ़िया ही हैं, बड़ी के बड़ी बड़ी फैमिली के लिए भी अच्छे ही होते हैं। अगर टू ड्राइंग रूम प्रॉपर हो, थ्री इन बेडरूम हो तो बढ़िया ही है सिस्टम। पर कम से कम कोई भी फैमिली इंडिपेंडेंट हाउस ले रहा है बंदा तो फोर बी एच के में चला जाए तो वो सबसे बढ़िया बात है। बाद में जाना पड़ेगा, कंस्ट्रक्शन तोड़ फोड़ ये सब चीज़ें हैं। मेरा आपको मेरा फ़र्ज़ है, मेरा दस साल का एक्सपीरियंस है, मेरे को पाँचवा साल इस कंपनी में नौकरी करते हुए, तो मैं आपको यही एडवाइस दे सकता हूँ कि अगर आप फोर बी एच के लोगे तो बढ़िया रहोगे। फ्यूचर में उस चीज़ को आपको डेवलप करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। Four B H K is the जाना ही पड़ता है फोर बी एच के पे ना, क्योंकि चार बेडरूम बहुत बड़ी बात है, चार attach washroom, two drawing room proper, two modular kitchen, दो फैमिली हैं, बच्चे दो हो गए तो ऊपर नीचे का two B H K set use कर सकते हैं। और रिलेटिव वगैरह तो चभी चलो पाँच साल में दस साल में बंदा एक बार इकट्ठे हो जाएँगे यहाँ पे। मेन फैमिलीज़ के लिए है, फैमिली बड़ी हो जाए तो कोई दिक्कत नहीं आती, एडजस्टमेंट हो जाती है। फोर की बी एच के में रहना सबसे बढ़िया बात है, लेना भी सबसे बढ़िया बात है। उसके बाद उसको छेड़छाड़ नहीं करनी पड़ती ना हमारे को प्रॉपर्टी चेंज करने की ज़रूरत है। इससे बढ़िया थोड़ा बहुत जो हमारी किश्त है उसमें दो चार हज़ार का ही फ़र्क पड़ेगा। फोर बी एच के बंदा ले ले अच्छी लोकेशन पे तो बढ़िया बात है। बाकी मेरी तरफ से गुड विशेज़ है, ज़्यादा से ज़्यादा सर्च करो, बेस्ट प्रॉपर्टी मिले आपके लिए। मेरी तरफ से गुड विशेज़ हर टाइम पे रहेंगी। फोर बी एच के में इन्वेस्टमेंट करो विलाज में। हाँ फ्लैट लेना है तो कम से कम थ्री बी एच के, कम से कम टू बी एच के लो ना। बना तो हम भी रहे हैं, पर जो चीज़ है उसको सही बोलो, जो चीज़ बाकी बजट के हिसाब से कई बंदों का बजट कम है तो ऑब्वियसली है वो बंदा टू बी एच के लेगा, बजट कम है तो ऑब्वियसली ये बंदा थ्री बी एच के लेगा। कोशिश करो, दो तीन हज़ार का फ़र्क पड़ता है किस्त में, ले लोगे तो बढ़िया रहता है बंदा, वो चीज़ है। बाकी जी गलती फलती माफ़, वीडियो में कुछ ऐसा वैसा मेरे से बोला गया हो, मेरी तरफ से गुड विशेज़ है। सर्च करो, बेस्ट प्रॉपर्टी मिले। टाउनशिप आपके सामने है, बहुत अच्छी स्पेशियस विला बनाए हैं, बहुत सुंदर है, अल्टीमेट विलाज हैं हमारे। जब मर्जी आओ विजिट करने के लिए, most welcome, seven days availability है। एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, किसी बंदे ने यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करनी है विलास के लिए हमारे पास स्पेशल टाइम हर बंदे का जो टाइम है बहुत कीमती है, आप निकाल के आओगे। बस आने से आधा घंटा पहले कॉल करके आना है। विस्टें बहुत है स्टाफ कम है जी। हम नहीं चाहते कि आपको गंदी सर्विस दें हम, आप खड़े रहो, आप वेट करते रहो हमारी, वो चीज़ नहीं है। आप, अगर आपकी बात हो चुकी होगी ना तो आपके आने से पहले गले में बैच होगा, फॉर्मल ड्रेस होगी, वेट कर रहा हूँ कोई भी जो मैंने आपको लोकेशन भेजी होगी, क्योंकि हम सोसाइटीज़ की लोकेशन भेजते नहीं है। जो न्यू सनी इनक्लेव की मेन एंट्रेंस है वहीं पे बनाते हैं, क्योंकि road to site vehicle distance proper customer को समझ आ जाता है। तो ये चीज़ है, बाकी जैसा आपको ठीक लगे जी।